So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूं चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं वाइकिंग सीरीज के सीजन वन के एपिसोड नंबर नाइन्थ का, जो कि इस सीजन का फिनाले भी है। यानी कि इस एपिसोड के बाद वाइकिंग सीरीज का सीजन वन खत्म हो जाएगा, पर तुम लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं सीजन सेकंड को जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर दूंगा। एंड यार आज मेरा बिजनेस स्टडीज़ का पेपर था एंड यार जब मुझे क्वेश्चन पेपर मिला तब मुझे उसे देख के समझ में ही नहीं आ रहा कि भैया इसमें पूछा क्या जा रहा है, तो मैं आंसर किस चीज़ का दूँ। बट फिर भी मैं कुछ उल जलूल की चीज़ें लिख के आ गया हूँ, पूरी कॉपी मैंने भर दी है। एंड वो भी सिर्फ इस उम्मीद में कि जो भी बंदा मेरी कॉपी चेक करेगा वो तरस खा के मेरे ऊपर नंबर दे दे कि हाँ भाई बच्चे ने कम से कम पूरी कॉपी तो भरी है, इंक तो बर्बाद करी है। तो अगर तुम लोगों के पेपर आने वाले हैं तो मैं तुम लोगों को यही एडवाइस दूंगा कि तुम लोगों को कॉपी खाली नहीं छोड़नी है, चाहे उसके अंदर तुम वाइकिंग सीरीज का एक्सप्लेनेशन ही क्यों ना लिखो, पर लिख के जरूर आना। And now without wasting any more time let's get on to the explanation. Previously on Vikings हमने देखा कि रैगनार अपने परिवार की सेफ्टी और भगवान से कुछ सवाल पूछने के लिए Vikings के मंदिर अपसाला जाता है, जहां पे उसे Vikings का सबसे ताकतवर राजा किंग हॉरिक मिलता है। वो किंग हॉरिक से अपनी लॉयल्टी प्लेज करता है एंड फिर किंग हॉरिक रैगनार को एक वर्क देते हुए बोलते हैं कि अगर तुमने गोटालैंड के राजा जार्ल बोर्ग से मेरी जमीन वापस ले आई तो मैं तुम्हारा यह एहसान जिंदगी भर तक नहीं भूलूंगा। एंड यहीं से एपिसोड नाइन चालू होता है, जहां रैगनार किंग हॉरिक के काम को करने के लिए अपने भाई रोलो, अपने बेटे बियॉर्न फ्लॉकी और कुछ गिने चुने साथी Vikings को लेके जार्ल बॉर्ग के पास आता है। रास्ते में बारिश हो रही होती है, क्लाइमेट ठंडा होता है, जिसकी वजह से वो लोग कप कपाते हुए जार्ल बॉर्ग के पास पहुंचते हैं। जार्ल बॉर्ग बोलता है कि वो एरिया मेरा है एंड मैं वो एरिया किसी को नहीं दूंगा। एंड रैगनार जाके किंग हॉरिक से कह दे कि किंग हॉरिक मेरे एरिया पे नज़र डालना बंद कर दे। रैगनार जार्ल बॉर्ग की इस बात का जवाब देता है कि किंग हॉरिक लड़ाई नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि ये जो मामला है ये बस नेगोशिएशन से, बातचीत से सुलझ जाए। पर जार्ल बॉर्ग बोलता है कि यार जगह मेरी है तो मुझे समझौता करने की क्या ज़रूरत, और इसी के साथ साथ रैगनार को लड़ाई की धमकी दे के डराने की भी कोशिश करता है, जिस पे रैगनार जवाब देता है कि यार देखो लड़ाई झगड़े से तो हम भी नहीं डरते, बस किंग हॉरिक इस मैटर को समझौता करके निपटाना चाहते हैं। जिसके बाद जार्ल बॉर्ग रैगनार से उसका नाम पूछता है तो रैगनार उसे अपना फुल नेम रैगनार लॉथब्रुक बता देता है, जिसे सुनने के बाद जार्ल बॉर्ग रैगनार और उसके साथियों को रिस्पेक्ट देने लगता है और बोलता है कि आज के दिन तुम लोग रेस्ट वगैरह कर लो, हम इस मैटर पे कल बात करेंगे। सीन शिफ्ट होके कैटागट में जाता है, जहां पे सब लोग खाना खा रहे होते हैं, पर लगार्था नहीं खा रही होती है। लगार्था ने तीन दिनों से सही से खाना नहीं खाया है और जब लगार्था की बेटी लगार्था से पूछती है कि आप खाना क्यों नहीं खा रही हो, तो लगार्था जवाब देती है कि उसे रैगनार की चिंता है। रैगनार जो जार्ल बॉर्ग के पास गया है उसे चिंता है कि कहीं रैगनार जिंदा वापस आएगा या नहीं।
अगले दिन रैगनार जालबॉर्ग से बोलता है कि तुम ज़मीन की कीमत बताओ, जितने भी पैसे तुम्हें चाहिए हम उतने देंगे एंड इन रिटर्न तुम हमें हमारी ज़मीन वापस कर दो। लेकिन जालबॉर्ग रैगनार की बात को नहीं मानता और कहता है कि ये ज़मीन प्राइसलेस है, जिस पे रोलो बोलता है कि अरे कीमत लगा के तो देखो, हर चीज़ की कीमत होती है। तो जालबॉर्ग बोलता है कि मुझे कीमत के तौर पे हॉरिक का सर चाहिए, जिसे सुनने के बाद रैगनार वहां से जाने लगता है, पर जालबॉर्ग उसे रोकता है और बोलता है कि क्यों ना हम ज़मीन को आपस में बांट ले, जिस पर रैगनार जवाब देता है कि किंग हॉरिक ने मुझे बस मैसेज देने के लिए भेजा है, मैं फैसला नहीं ले सकता, तुम बस पूरी ज़मीन की कीमत बताओ। इस पे जालबॉर्ग रैगनार से बोलता है कि तुम अपने एक आदमी को किंग हॉरिक के पास उनसे ये चीज़ पूछने को भेज दो, और जब तक तुम्हारा आदमी किंग हॉरिक से पूछ के नहीं आ जाता तब तक तुम हमारी ऐश ट्री जाके देख लो, जिसकी खासियत यह है कि उसकी पत्तियां कभी नहीं झड़ती, चाहे समर हो या विंटर, और उसे इस दुनिया की सबसे ज़्यादा बड़ी ट्री भी कहा जाता है। पर हाँ, जब तक तुम लोग यहाँ घूमो फिरोगे तब तक के लिए तुम्हें अपना एक आदमी मेरे पास भी छोड़ के जाना पड़ेगा, क्योंकि यार मुझे भी तो तुम लोगों के ऊपर भरोसा रहना चाहिए ना कि तुम लोग मुझे धोखा नहीं दोगे। जिसके बाद रैगनार रोलो को जालबॉर्ग के पास छोड़ देता है और फ्लॉकी को किंग हॉरिक के पास भेज देता है, और खुद बियॉर्न और अपने साथी Vikings को लेके ऐश ट्री को देखने के लिए निकल जाता है। सीन शिफ्ट होकर लगार्था के ऊपर जाता है, जो कि उसी ढोंगी बाबा के पास आके उसे बताती है कि मुझे बहुत ही खराब खराब से ड्रीम आ रहे हैं, डरावने ड्रीम आ रहे हैं, जिसके अंदर मुझे काली परछाइयां दिखाई दे रही हैं, मुझे अपने हस्बैंड रैगनार की चिंता हो रही है। और पूछती है उस ढोंगी बाबा से कि मेरे इन सपनों का मतलब क्या है, जिस पे ढोंगी बाबा जवाब देता है कि ये काली शक्तियां पाताल से आ रही है, जिससे गॉड भी तुम्हारी रक्षा नहीं कर सकता, ये काली शक्तियां तुमसे कुछ छीनना चाहती है, यस तुम्हारा हस्बैंड इज इन डेंजर। और इतना बोल के वो ढोंगी बाबा लगार्था को वहां से जाने के लिए बोलता है। सीन शिफ्ट होकर रोलो के ऊपर जाता है, जहां पे जालबॉर्ग रोलो को रैगनार के खिलाफ भड़काने की कोशिश कर रहा होता है। जालबॉर्ग रोलो को बताता है कि मेरा भी पहले एक भाई था जो कि मुझे बहुत प्यारा था, पर राजा बनने की होड़ में उसने मेरी फैमिली और मेरे फ्रेंड्स को पॉइजन दे के मार दिया। जिस पे रोलो जवाब देता है कि मेरा भाई रैगनार ऐसा नहीं है, वो ऐसा कभी कुछ नहीं करेगा। जालबॉर्ग बोलता है कि हाँ तुम्हारा भाई डिफरेंट है, वो एक ग्रेट वॉरियर है। तो रोलो बोलता है मैं भी एक ग्रेट वॉरियर हूँ। जिस पे जालबॉर्ग बोलता है कि पर मैंने आज तक तुम्हारा तो नाम कभी नहीं सुना। सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जहाँ शाम होने वाली होती है, तो वो और उसके साथी वहीं डेरा जमाने का फैसला करते हैं और कुछ साथी मछलियां पकड़ने चले जाते हैं। वहां पे उन्हें एक औरत नहाते हुए दिखती है, तो वो लोग उस औरत को अप्रोच करने की कोशिश करते हैं, पर तभी उस औरत की गार्ड्स आके उन दोनों को रोक लेती हैं। वो दोनों बताते हैं कि वो लोग जालबॉर्ग के गेस्ट हैं, जिसके बाद वो नहाने वाली औरत वहां आ जाती है और उन दोनों से सॉरी बोलने को कहती है। वो दोनों बताते हैं कि वो लोग रैगनार लॉथब्रुक के साथ ट्रैवल कर रहे हैं। तो फिर वो औरत बोलती है कि अब तो रैगनार को मुझसे अपोलोजाइज करना होगा। सीन शिफ्ट होता है, वो दोनों Vikings रैगनार के पास आके रैगनार को पूरी सिचुएशन बताते हैं, जिसके बाद रैगनार भी उस औरत से मिलने के लिए एग्री कर लेता है वो औरत रैगनार के पास आती है, रैगनार उससे सॉरी बोलता है और उसका नाम पूछता है। वो औरत अपना नाम एशलॉग बताती है एंड then Ragnar एशलॉग को बोलता है कि हम लोग ऐश ट्री देखने जा रहे हैं, क्या आप भी हमारे साथ चलोगी? और एशलॉग भी उसे हाँ बोल देती है। सीन शिफ्ट होकर कैटागेट जाता है, जहाँ पे सीगी को परेशान देख के लगारथा उससे पूछती है कि क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत वगैरह तो सही है ना? सीगी बताती है कि कुछ दिनों पहले मेरी बहन का बेटा मर गया, वो कुछ दिनों पहले तक एकदम सही था पर उसे अचानक से बुखार आया और वो अचानक से मर गया। किसी को कुछ नहीं मालूम कि ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, बस वो मर गया। इसके बाद सीगी कहीं जा रही होती है एंड अचानक से उसे चक्कर आते हैं और वो गिर जाती है। सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि बियॉर्न एशलॉग और अपने साथी Vikings के साथ ऐश ट्री को देखने आया होता है। यहाँ पे ये लोग ऐश ट्री के बारे में काफी सारी बातचीत करते हैं, जिसका एंड रिजल्ट सिर्फ यही निकलता है कि ऐश ट्री एक काफी ब्यूटीफुल ट्री है और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है नॉर्स माइथोलॉजी में। दूसरी तरफ कैटागेट में अब एक महामारी फैल चुकी है, सीगी, थियरी और साथ ही साथ बहुत सारे लोगों को ये बीमारी हो चुकी है, बहुत सारे लोग इस बीमारी की वजह से मर रहे हैं। सीन शिफ्ट होके बियॉन्ड की तरफ जाता है, जो कि इस चीज को देख के गुस्सा हो रहा होता है कि उसका फादर रैगनार एशलॉग के करीब आ रहा है, कुछ ज्यादा ही करीब आ रहा है, लाइक उसके प्यार में डूबा पड़ा है। सीन शिफ्ट होके रोलो की तरफ जाता है, जहां जाल बॉर्ग उसकी काफी अच्छी तरीके से मेहमान नवाजी कर रहे होते हैं और साथ ही साथ रैगनार के खिलाफ उसे भड़का भी रहे होते हैं। सीन शिफ्ट होके फ्लॉकी के ऊपर जाता है, जो कि किंग हॉरिक के पास आके उन्हें बताता है कि जाल बॉर्ग ने कहा है कि क्यों ना हम जमीन को आपस में बांट ले, बट किंग हॉरिक इसे रिजेक्ट कर देते हैं और बोलते हैं कि जाल बॉर्ग बस अपना प्राइस बताए और इन रिटर्न पूरी की पूरी जमीन हमें वापस कर दे। सीन शिफ्ट होके कैटागेट जाता है, जहां पे अब एथेल्स्टन और लगार्था की बेटी गीडा भी बीमार हो चुके हैं। दूसरी तरफ एशलॉग रैगनार को अपनी सच्चाई बताते हुए बताती है कि मेरी मदर एक काफी ताकतवर शील्ड मेडन ब्रूनहिल्डा थी, जिसपे रैगनार जवाब देता है कि हाँ, तुम्हारी मदर के बारे में तो हर कोई जानता है। पर एशलॉग बोलती है कि हाँ, मेरी मदर तो एक काफी ताकतवर योद्धा थी, पर मैं उनकी तरह नहीं हूँ। जिसके बाद रैगनार एशलॉग को किस करके अपना लव कन्फेस कर देता है। इसके बाद रैगनार और एशलॉग घपाघप करते हैं, जिसे बियॉन्ड देख लेता है, तो वो अगले दिन काफी गुस्से में रैगनार के पास जाके उसे कन्फ्रंट करता है और बोलता है कि मुझसे प्रॉमिस करो कि अगली बार से ऐसा फिर कभी नहीं होगा। एंड रैगनार अपने बेटे बियॉन्ड से प्रॉमिस करता है कि अगली बार से ऐसा कभी नहीं होगा। दूसरी तरफ कैटागेट में अब लाशें ही लाशें होने लगी है, लाशें ही लाशें बिखरने लगी हैं। थियरी भी मर चुकी है, जिसे देख के लगार्था की बेटी गीडा बोलती है कि आप गॉड से प्रे करो। कैटागेट में लाशें ही लाशें जलाई जा रही होती हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और रात में एशलॉग रैगनार के पास आने की कोशिश करती है, बट इस बार रैगनार बियॉन्ड से किए गए प्रॉमिस को निभाता है और एशलॉग को अपने पास नहीं आने देता, अपने पास से हटाता है। सीन शिफ्ट होकर कैटागेट की तरफ जाता है, जहां पर गॉड्स के प्रकोप को रोकने के लिए लगार्था एक बकरे की बलि देती है एंड अगले दिन एक्चुअल में सब कुछ सही हो जाता है। एथेल्स्टन पूरी तरीके से सही हो जाता है, पर जब वो गीडा के पास जाके देखता है तो पाता है कि वो मर चुकी। फिर सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि कंफ्यूज्ड और परेशान होता है बियॉर्न को दिए गए प्रॉमिस की वजह से। तो रैगनार की परेशानी और बढ़ाने के लिए एशलॉग उसके पास आके उसे बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। सीन शिफ्ट होकर रात की तरफ जाता है, जहां फ्लॉकी और रैगनार दोनों जालबॉर्ग के पास वापस आ चुके हैं। जालबॉर्ग फ्लॉकी से पूछता है तो फिर किंग हॉरिक ने क्या बोला, जिसपे फ्लॉकी उसे बताता है कि किंग हॉरिक ने बोला है कि उन्हें कोई समझौता नहीं करना है, उसे ज़मीन को आपस में नहीं बांटना है, तुम बस अपना प्राइस बताओ और हमें पूरी ज़मीन वापस चाहिए। जिसे सुनने के बाद जालबॉर्ग रैगनार से बोलता है कि तो फिर तुम्हारा यहाँ पे आना वेस्ट रहा, मैं पूरी ज़मीन नहीं देने वाला एंड अब रैगनार तुम यहाँ से जा सकते हो। एंड जब ये पूरी कन्वर्सेशन चल रही होती है तब हम लोगों को लग रहा होता है कि शायद रैगनार को पता चल चुका होता है कि रोलो उसे धोखा देने वाला है। इसके बाद रैगनार जब अपने कमरे में होता है तब वो मनी मन में कुछ सोचता है, ओडिन का नाम लेता है, फिर अपना हाथ काट देता है एंड फिर अपने कमरे से बाहर आके बियॉन्ड से किए गए प्रॉमिस को तोड़ते हुए एशलॉक के पास आ जाता है। सीन शिफ्ट होकर कैटागेट की तरफ जाता है, जहां पे लगार्था की बेटी गीडा का अंतिम संस्कार किया जा रहा होता है। इसके बाद सीन बियॉन्ड के ऊपर जाता है, जिसे कि एक मिस्टीरियस कौवा दिखता है। दूसरी तरफ जालबॉर्ग रोलो को रैगनार के खिलाफ और भड़काते हुए बोलते हैं कि अगर तुम मेरे साइड से लड़ोगे तो मैं तुम्हें राजा बना दूंगा, और रोलो भी उसके ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है। रोलो बोलता है कि ठीक है, मैं आपके साइड से अपने ब्रदर रैगनार के खिलाफ लड़ूंगा। एंड इसी के साथ सीजन वन ऑफ Vikings खत्म हो जाता है। सो गाइस, तुम लोगों के Vikings के सीजन वन पे क्या ओपिनियंस है comment सेक्शन में जरूर बताओ। अगर तुम लोग चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठा ठा।